अगर आप घर पर सूप बना रही हैं और उसका एक डिलिशियस टेस्ट चाहती हैं तो आपको इसे बनाते हुए कुछ गलतियों से बचना चाहिए। सूप को बेहद ही हेल्दी डिश माना गया है। सूप कई तरह के पोषक तत्वों से पैक होता है, इसीलिए चाहे मौसम कोई भी हो, लोग कई तरह की सब्जियों का सूप पीना पसंद करते हैं। नियमित रूप से सूप का सेवन करने से ना सिर्फ वजन कम करने में मदद मिलती है, बल्कि ये आपके शरीर में ऊर्जा के स्तर को भी बनाए रखता है, जिससे आप खुद को अधिक एक्टिव महसूस करते हैं। वहीं ये आपके पाचन तंत्र को भी दुरुस्त रखता है और कई तरह की बीमारियों के हीलिंग प्रोसेस को भी स्पीड अप करने में मदद करता है। हालांकि सूप से आपको ये लाभ तभी मिलते हैं जब आप इसे सही तरह से कुक करें। अक्सर महिलाएं घर पर सूप इसलिए नहीं बनाती क्योंकि उसका टेस्ट बेहतर नहीं होता है। हालांकि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उसे कुक करते समय आपसे कुछ छोटी-छोटी गलतियां हो जाती हैं जिन पर आपका ध्यान नहीं जाता, लेकिन इसके कारण आपके सूप का टेस्ट उतना बेहतर नहीं होता है। तो चलिए आज हम उन्हीं गलतियों के बारे में बात कर रहे हैं। सबसे पहले सिम करने की जगह उबालना। जब आप सूप बना रही हैं तो उसमें एक दो उबाल आने के बाद उसे धीमी आंच पर पकाना चाहिए। अगर आप इसे उबालते हुए तेज़ आंच पर पकाती हैं तो इससे आपकी सब्जियां व मीट जल्दी ड्राई हो जाती हैं और सूप का स्वाद बिगड़ जाता है। इसके अलावा जब आप सूप को धीमी आंच पर पकाते हैं तो इससे इनकी पौष्टिकता बरकरार रहती है। दूसरी गलती, पर्याप्त नमक का उपयोग ना करना। जब आप सूप बना रही हैं तो सीजनिंग का खासतौर से नमक का विशेष रूप से ख्याल रखना चाहिए। अगर आप नमक डालने में गड़बड़ी करती हैं तो इससे पूरे सूप का स्वाद बिगड़ जाता है। सूप बनाते समय भले ही आप रेसिपी को फॉलो कर रही हैं, लेकिन फिर भी आंख मूंद कर मसालों का खासतौर से नमक सूप में ना डालें। अपने टेस्ट बड पर भरोसा करें और उसके अनुसार ही सूप में नमक का इस्तेमाल करें। तीसरी गलती, सब्जियों को ओवरकुक करना। अगर आप सूप के टेस्ट को लाजवाब बनाना चाहती हैं तो सब्जियों को ओवरकुक करने से बचें, इससे उनका टेस्ट बिगड़ जाता है। उदाहरण के तौर पर अगर आप वाइट बीन सूप बना रहे हैं तो प्याज, लहसुन भुनना शुरू करें, फिर पानी जब और बीन्स डालकर और उबाल लें। फिर जब बीन्स नरम होने के करीब हों तब इसमें गाजर डालें। इस तरह गाजर पककर निकलेगी लेकिन गूदेदार नहीं। ठीक इसी प्रकार अन्य सब्जियों का सूप बनाते समय भी उन्हें पकाने के लिए उन्हें जितना समय चाहिए उसके अनुसार ही डालें। चौथी गलती, शुरुआत में टमाटर डालना। ये भी एक मिस्टेक है जिसे हम अक्सर कर बैठते हैं। सूप बनाते समय टमाटर को नहीं डालना चाहिए। इसमें मौजूद एसिड बीन्स और सब्जियों को कुरकुरे रख सकता है, जिससे सूप का टेस्ट अच्छा नहीं आता। इसलिए सूप बनाते समय आखिरी 20 मिनट से पहले टमाटर ना डालें, जब तक कि अन्य सभी सामग्री लगभग पक ना जाए। पांचवी और आखिरी गलती, गार्निशिंग को इग्नोर करना। अगर आप सच में अपने सूप को रेस्टोरेंट जैसा स्वाद देना चाहती हैं तो ऐसे में मुट्ठी भर फ्रेश हर्ब्स, ताज़ी पिसी हुई काली मिर्च, पार्मेसन चीज़, कुरकुरे कूटन्स को ज़रूर शामिल करें। इससे सूप में स्वाद व टेक्सचर दोनों ऐड होते हैं। आप अपने सूप के अनुसार उसमें बाल्समिक सिरका, ताज़ा नींबू के रस, दही, क्रीम, कद्दू के बीज या एक चम्मच पेस्टो आदि डालकर उसे स्वाद को और भी बेहतर बना सकती हैं। वैसे भी कहते हैं कि व्यक्ति पहले अपनी आंखों से खाता है, फिर मुंह से। इसलिए अगर आप सूप अच्छी तरह गार्निश होगा तो हर कोई उसे टेस्ट ज़रूर करना चाहेगा।